सत्थ रियकाल, साहितक साथ चैनल दे आप जिदा स्वागत, मैं हां हर्मीत कौर आज दी क्लास वे चसी पंजाबी विशे देनाल संबंदे थाउजन कोस्टन सी एक सीरीज शुरू करन जा रहे हां तां जो नेट एचिटेट जाँ अधर कॉंपिटिटिव एक्जाम सी त्यारी कर रहे विद्यार्थियां देले इस साहितक सत्थ चैनल लाहेवंद साबित हो सके सो आओ जोड़ दे हां आज दी पहली क्लास देनाल पहला स्वाल है कि कंबदी कलाई, मतक हुलारे, लेरा देहार, बिजलियां देहार जा मेरे साइयां जीयो काव संग्रह दा लेखक कौन है उत्तर देवित्य चार ओप्शन देते हैं पाई वीड सिंग, प्रफेसर पूरन सिंग, तनिराम चात्रिक, डॉक्टर हरपजन सिंग क्योंकि मेरे साइयां जीयो काव संग्रह जो है वो पाई वीड सिंग दा अजिहा काव संग्रह है जिसनों पार्ती सहत अकादमी दा अवार्ड हासल होया है अगला स्वाल है पाई वीड सिंग दी कविता दी मूल सोर जा मूल तो नी की है रहास्वादी है अध्यात्मक है समाजक जां फिर रुमांटिक ता सानु जुमें पता है कि पाई वीड सिंग जो है रहास्वादी अध्यात्मक वादी कवि सी क्योंकि उनना दे रहास्वादी विचारां दे उत्ते अध्यात्मक अंश जो सी ओ परधान सी सो सही उत्तर बनदा है अध्यात्मक क्योंकि पाई वीड सिंग दी कविता दी जो मूल सोर्सी ओ अध्यात्मक ही मननी जावेगी अगला स्वाल है कि आधनिक कविता दा मोडी कौन है तनिराम चात्रिक प्रफेसर पूरण सिंग पाई वीर सिंग जाँ प्रफेसर मोहन सिंग क्योंकि पाई वीर सिंग जो हन आधनिक पंजाबी कविता दे मोडी होन दा मान पाई वीर सिंग नू हासल है ता सही उत्तर पाई वीर सिंग है अगला है कि शोटियां कवितामा दा वड़ा कवि किस नू आख्या गया है शेवकुमार बटालवी नू तनिराम चात्रिक नू डॉक्टर हरपजन सिंग नू जाँ पाई वीर सिंग नू क्योंकि पाई वीर सिंग एक अजे है कवि हन जिनना ने शोटियां शोटियां कवितामा लिखियां हन और उना शोटियां कवितामा देविच पाव जा उना दे विचार जो हन वह बहुत उच्चे हन बड़ी हन प्रेणात्मक हन संदेश जो है ओ लोक मुखी है अगला स्वाल है कि पाई वीर सिंग ने केड़ी कविता लिखी हेट लिखिया देविचू कि कर कविता समाजवाद अंबीदे बुट्टे थले जा फिर चल बुलिया क्योंकि चल बुलिया कविता जो है डॉक्टर हरपजन सिंग दी है अंबीदे बुट्टे थले कविता प्रुफेसर मोन सिंग दी है समाजवाद कविता दे रचैता बावा बलवन्त हन सो किकर कविता जो है पाई वीर सिंग दी सही उत्तर है जिस्ते विच कविने किकर दा मानवी करण कीता है अगला स्वाल है पाई वीर सिंग दी मौत कदों होई सही उत्तर है दास जून उन्नी सो सत्वन्जा एट लिख्या विच्वों पाई वीर सिंग दा महाकाव केड़ा है हुन एदे विच्च सी विचार करनी है कि महाकाव क्योंकि कलगीतर कवित चमतकार जो है पाई वीर सिंग दी वारतक रचना है अश्ट गुरु चमतकार वी वारतक रचना है गुरु नानक चमतकार वी उना दी वारतक रचना है कि में क्योंकि ये गुरु नानत गुरु गोबिल सिंग ते आश्ट गुरु दसां गुरुआं दे नाल संबंदित तिन पुस्त का हन जिनना दे विच गुरु जीच सन उना दे जीवन दे नाल संबंदित साखियां हन साखियां हन क्योंकि ओ लिखियां जान दियां हन कहाणी रूप दे विच सो पाई वीर सिंग दा जो महा काव है ओ राणा सूरत सिंग है क्योंकि साखियां वारतक विच लिखियां जान दियां हन वारतक रचनामा हन ते महा काव दी निशानी है वो कविता देविच लिखिया जान्दा है सू पाई वीर सिंग दा महा काव राना सुरत सिंग है सही उतर अगला स्वाल है कि पंजाबी दा पेला नावल कार केसनू मन्या जान्दा है नानक सिंग नू, जिस्वन सिंग कावल नू, सुरंदर सिंग नरूला नू जाँ फिर पाई वीर सिंग नू सो, सबस्ट है कि पाई वीर सिंग ही सही उत्तर है, क्योंकि पाई वीर सिंग एक अजेहे लेखक हन, जिन्ना ने पंजाब्बी दे गद अते पद दोहां खेतरां देविच मोड़ी होन दी दा मान जिन्ना नू हासल है, क्योंकि वार्तक दे आधनिक वार्तक अते आधनिक कविता दोहां खेतरां देविच हर विदा लिखन दा सेरा पाई वीर सिंग नू जान दा है, शुरुआत करन दा सेरा, सो पंजाबी दा पहला नावलकार वी पाई वीर सिंग है, जिन्ना ने सब तो पहला सुन्दरी नावल लिखिया सी, सो उमीद है कि पाठका नू ये उपराला जड़ा है, ये नमात तजर्बा बहुत पसंद आया होवेगा विद्यार्थिया नू ते जो भी विद्यार्थि इस चैनल नू सोन रहेने, वो इस चैनल नू सब्सक्राइब कर सकतेने तन्वाल